नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके इस चैनल टेक फार्मिंग में। और मैं अजीत आज आप सब लोगों के साथ में अपने hydroponic tower one के पेड़ों का रिव्यू करूँगा। तो देखते हैं कि उनमें कैसी प्रोग्रेस रही, क्या कोई इशू आया। आइए शुरू करते हैं।
देखने पर हमें ये मिलता है कि पेड़ों में ग्रोथ है। हाँ, पर एक छोटी सी समस्या अभी एक पेड़ में ये दिख रही है कि यहाँ पे Thrips Attack हुआ है। थ्रिप्स बेसिकली एक पेस्ट होता है जो कि पत्तों की निचली सतह पर रहता है और पत्तों को खुरेच खुरोच कर उन्हें खाता है। तो ये पत्ते जो है एक नाव के तरीके मुड़ जाते हैं। इससे प्रिवेंशन के लिए मैं जो है नीम के केक्स का इस्तेमाल करूँगा, नीम सोल्यूशन का। तो यही एक मेजर इशू दिखा मुझे। अगर शुरुआत में इसको नहीं सही किया गया तो आगे दिक्कत कर सकता है। बाकी मैंने स्टिक लगा रखी है क्योंकि कुछ पेड़ थोड़ा सा अब बड़े हो रहे हैं तो जिन्हें सपोर्ट की ज़रूरत पड़ रही है। और ग्रोथ पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखेंगे तो कुछ पौधे अभी ऐसे हैं कि जिनमें सेकेंडरी ब्रांच निकलना शुरू हो गई हैं। जैसे कि इस पौधे में हम देखेंगे कि सेकेंडरी ब्रांच जो है वो निकलना शुरू हो गई है। ये एक पॉजिटिव साइन है और पॉजिटिव ग्रोथ है। अब देखते हैं एक इसी तरीके से एक और पौधा है जिसमें हम देखते हैं कि इसमें भी सेकेंडरी ब्रांच निकलना शुरू हो गई है। तो कहीं ना कहीं ये जो सिस्टम है ये वर्क कर रहा है और ये सॉइल लेस फार्मिंग जो है वर्क कर रही है। अब इसकी जो रूट्स हैं उनकी हेल्थ देख लेते हैं। तो रूट्स ग्रोथ इतनी हो गई हैं कि अब ये ग्लास से बाहर जो कट हैं उनसे बाहर आने लगी हैं। तो ये डायरेक्ट इनटेक जो वाटर ड्रिप बाय ड्रिप गिरता है उसका लिक कर रही हैं। तो इसको बहुत ही केयरफुली हम वापस से रख देते हैं रूट्स को। और आगे चल के मुझे सपोर्ट देने की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि ये प्लांट अभी और बड़े होने वाले हैं। और रिव्यू करते ही करते यहाँ पर बारिश शुरू हो गई है और बारिश का पानी पेड़ों के लिए बहुत ही हेल्थ ये हेल्दी रहता है। हाँ, इसके बारिश के बाद मुझे पेस्टिसाइड का या नीम के केक का सोल्यूशन बना के स्प्रे करना पड़ेगा क्योंकि वाइट फ्लाई या फिर थ्रिप्स का अटैक बढ़ने की चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं इन पौधों की थ्री जी कटिंग करके उनके जो रिज़ल्ट्स हैं उसको शेयर करूँगा। तब तक के लिए आप मेरे चैनल पर बने रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।